Hello everyone, welcome back to our channel. तो हम thermodynamics सीरीज़ में तेरह वीडियो पहले से ही पढ़ चुके हैं। ये हमारा चौदहवां वीडियो है जिसमें आज हम पढ़ेंगे gibbs Helmholtz समीकरण, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका दो टाइप पढ़ेंगे हम, मुक्त ऊर्जा तथा enthalpy के पदों में, और एक है कार्यफलन तथा आंतरिक ऊर्जा के पदों में gibbs Helmholtz समीकरण। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछता ही है। तो देख लेते हैं कि ये है क्या। तो ऊष्मागति के द्वितीय नियम से एक महत्वपूर्ण संबंध प्राप्त होता है जिसे gibbs Helmholtz समीकरण कहते हैं। ये सेकेंड लॉ से ही रिलेटेड है, फर्स्ट लॉ और थर्ड लॉ से रिलेट मत करिएगा इसको, क्योंकि ये स्पष्ट बोल दिया कि द्वितीय नियम से ही महत्वपूर्ण है, संबंध रखता है करके। तो सन 1875 में विलार्ड गिब्स तथा सन 1882 में एच एफ Helmholtz ने ये समीकरण व्युत्पन्न किया था। इस समीकरण के अनेक रूप हो सकते हैं, तो दो रूपों में पढ़ना है, टाइप नहीं है, दो रूप है हमारा। क्या क्या रूप है देखिए, पहला रूप है हमारा मुक्त ऊर्जा तथा enthalpy के पदों में, तो in term of free energy and enthalpy, जो हमारा इक्वेशन आएगा ये वाला पहला वाला। और दूसरा क्या पढ़ना है हमें, कार्यफलन तथा आंतरिक ऊर्जा के पदों में gibbs Helmholtz समीकरण, या क्या बोल सकते हैं इसको हम, in term of internal energy and work function in Gibbs Helmholtz equation. तो ये गिब्स सेकेंड वाला का ये वाला रहेगा। तो थोड़ा सा परिवर्तन है, क्या परिवर्तन है, जी और ए का, क्योंकि मुक्त ऊर्जा के लिए हम आपका जी निकालेंगे और कार्यफलन के लिए क्या निकालेंगे, ए निकालेंगे। और ये क्या है, और क्या परिवर्तन है, डेल एच और डेल ई, और यहाँ पे ऊपर ऊपर में और कांस्टेंट वाला। तो इन्हीं दोनों टर्म के में हमें क्या निकालना है, gibbs Helmholtz समीकरण निकालना है। तो स्टार्ट करते हैं पहला वाला रूप। पहला क्या रूप है हमारा, मुक्त ऊर्जा तथा enthalpy के पदों में, in term of free energy and enthalpy Gibbs Helmholtz equation. तो स्टार्ट करते हैं इसका कि मुक्त ऊर्जा को हम किस तरीके से एक इक्वेशन पढ़े हैं। मुक्त ऊर्जा के लिए क्या था हमारा, G equal to H minus T S, यही था इक्वेशन। तो हम और क्या जानते हैं, enthalpy को भी जानते हैं। ये क्या होता है, H is equal to E plus P V होता है, ये हुआ। तो अब क्या कर देंगे, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन और इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। तो इक्वेशन टू का मान इक्वेशन वन में रखने पर, तो रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा देखिए, G equal to E plus P V minus T S, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर थ्री। क्या किए हैं देखिए, एच के जगह पे ये वाला मान पुट कर दिए हैं सिंपल सा, और कुछ नहीं किए हैं। तो अब इस इक्वेशन नंबर का क्या कर देते हैं हम, अवकलन कर देते हैं। तो इक्वेशन थर्ड का अवकलन करने पर ये हुआ, अवकलन कर देते हैं। तो अवकलन कर देते हैं इसका, तो क्या हो जाएगा हमारा नया D G equal to D E plus दो फंक्शन है तो एक बार P D V plus V D P minus T D S minus S D T, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर फोर। ये हुआ, ये हो गया हमारा इक्वेशन फोर। अब इसमें कुछ कट रहा है नहीं कट रहा है, तो हम पत, हमें पता क्या है हमारा, एक पहले से जानते हैं कि द्वितीय नियम से T D S equal to क्या होता था, D E plus P D V. इतना हम सारा पढ़ चुके हैं इतने वीडियो में ये वाला इक्वेशन। तो अब इसको हम क्या कर देते हैं, इसके जगह पे रख देते हैं। तो वो लिखते हैं यहाँ पे इक्वेशन, या क्या बोल सकते हैं हम, टी डी एस का मान इक्वेशन फोर में रखने पर, तो रखते हैं, क्या हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर फोर, फिर D G equal to D E plus P D V plus V D P minus D E minus P D V minus S D T. देखिए यहाँ पे ये दोनों माइनस क्यों हुआ, क्योंकि टी डी एस के सामने भी माइनस है। तो आप बोलोगे कि यहाँ पे तो प्लस था तो यहाँ पे तो माइनस है ना, तो माइनस और प्लस रहता है तो माइनस साइन पहले आता है, तो ये हो जाएगा, इसको इक्वेशन नंबर हम फाइव मान लेते हैं। तो देखो यहाँ पे जो कट रहा है उसको कटा देते हैं, क्या क्या कट रहा है आपका, डी ई डी ई कट रहा है और क्या कट रहा है, पी डी वी और पी डी वी कट रहा है। तो नया इक्वेशन क्या आया उसको लिखो, D G equal to V D P और माइनस एस डी टी। देखो इतना सारा करने के हम इतना सारा कर चुके हैं पहले से ही, पहले ही वीडियो में, और ये मैक्सवेल रिलेशन से भी आता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे मैक्सवेल रिलेशन जब, तो उसमें ट्रिक वाला बताऊंगी मैं। तो लास्ट टाइम हमारा ये आया है। अब इसमें भी क्या कर देते हैं, स्थिर दाब पर लिख देते हैं यहाँ पे, स्थिर दाब पर। स्थिर दाब मतलब कि D P is equal to zero. तो ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट जीरो हो जाएगा। तो नया इक्वेशन क्या ले लेगा, D G is equal to minus S D T. हमें ये फिलहाल अभी लाना था इसलिए इसको लाए हैं, ये हुआ। तो अब क्या कर सकते हैं कि अब क्या बोल सकते हैं हम, माना कि किसी ताप टी पर तंत्र की प्रारंभिक अवस्था में मुक्त ऊर्जा जी वन है, अति सूक्ष्म ताप बढ़ाने पर ताप क्या हो जाता है, टी से टी प्लस जी टी हो जाता है, तो मुक्त ऊर्जा भी जी वन से क्या हो जाएगा, G one plus D G one हो जाती है, बोल रहा है। तो स्थिर दाब पर ताप के प्रभाव से मुक्त ऊर्जा में परिवर्तन होता है, उसको कैसे शो करेंगे उसको देखते हैं हम। यहाँ पे लिख देते हैं क्या हो जाएगा हमारा, D G one equal to minus S one D T हो जाएगा। जो हमारा ये वाला इक्वेशन लाए थे ना, ये वाला, तो उसके लिए क्या हो जाएगा, D G one equal to minus S one D T और D G two equal to minus S two D T हो जाएगा। ये हो गया, कितना इक्वेशन नंबर दिए हैं हम, फिफ्थ, इसको दे देते हैं फिफ्थ और सिक्स, ये हो जाएगा फिफ्थ और ये हो जाएगा सिक्स। ये हुआ। तो जहाँ पे एस वन तथा एस टू क्या है, तंत्र की प्रारंभिक और अंतिम अवस्था में entropy है बोला गया है। चलो इसके आगे करते हैं हम, जहाँ पे एस वन और एस टू क्या है, तंत्र की प्रारंभिक और अंतिम अवस्था में entropy है। तो इक्वेशन नंबर हम अब यहाँ पे लिखते हैं इक्वेशन फाइव एंड सिक्स से दोनों को लेते हैं हम, तो क्या हो जाएगा, D G two minus G one equal to minus S two minus S one और यहाँ पे डी टी। तो इसको फिर सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, डी डेल जी, चेंज को डेल से शो किया जाता है और डेल एस डी टी। ये हो गया इक्वेशन। इसको मान लेते हैं एक डिब्बा में बंद कर देते हैं। अब इस इक्वेशन को क्या करते हैं कि स्थिर दाब पर, क्या बोला गया है, स्थिर दाब पर लिए थे ना पहले से ही, स्थिर दाब पर ये इक्वेशन क्या हो जाएगा हमारा, देखो ये डी टी है, ये डी टी था उसको नीचे ले आते हैं तो क्या होगा equation D del G by D T और पूरा कोष्ठक में बंद करके कांस्टेंट प्रेशर था equal to minus D S. तो एस का डी एस या सॉरी डी एस बोलते हूँ, डेल एस का मान यहाँ पे आ गया है हमारा। तो एक इक्वेशन आया था, अभी हम निकाले थे, क्या इक्वेशन आया था हमारा, D G equal to minus del, sorry D, ये डेल वाला है, डी वाला नहीं लिखते हैं अभी क्योंकि चेंज को दर्शाना है। Del G, del G is equal to del H minus D del S, ये था, ठीक है। तो इसमें अब क्या करेंगे, डेल एस का मान हमारा आ गया है तो इस डेल, डेल एस का मान कहाँ पे पुट कर देंगे, इस वाले इक्वेशन पे पुट कर देंगे। तो फिलहाल अभी इक्वेशन नंबर ऊपर में है तो इसको हम अलग अलग इक्वेशन दे देते हैं, इसको मान लेते हैं ए। तो लिखते हैं फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे, इक्वेशन ए में डेल एस का मान रखने पर, तो डेल एस का मान इक्वेशन ए में रख देते हैं तो क्या हो जाएगा हमारा, लिखो फिर यहाँ पे कैसे लिखें, del G equal to del H minus T, और डेल एच का मान क्या है, इसको पूरा लिखते हैं डी डेल जी बाई क्या था हमारा डी टी और कांस्टेंट में पी, ये आया। तो हम क्या करेंगे, ये वाला हमारा फाइनल इक्वेशन आ गया फिलहाल अभी, तो इसको एक डिब्बे में बंद करके रखते हैं। ये किसके लिए है, क्या वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं हम अभी, मुक्त ऊर्जा तथा enthalpy के पदों में gibbs Helmholtz समीकरण पढ़ रहे हैं। ये हुआ। तो इस समीकरण को हम क्या बोल सकते हैं, gibbs Helmholtz समीकरण बोल सकते हैं, कहते हैं इसको gibbs Helmholtz समीकरण। तो स्थिर दाब पर यह समीकरण क्या हो जाएगा, प्रक्रमों पर लागू किया जा सकता है। इस समीकरण की सहायता से हम स्थिर दाब पर किसी तंत्र की enthalpy की गणना भी कर सकते हैं। यदि दो अलग-अलग ताप पर जैसे कि मुक्त ऊर्जाओं का मान दिया जाता है तब यह gibbs Helmholtz समीकरण का पहला रूप है। अगर आपको ये भी पूछा है कि gibbs Helmholtz समीकरण का पहला रूप लिखिए तो ये वाला लिखना, और दूसरा रूप लिखने के लिए बोलेगा तो कार्यफलन वाला लिखना है, ठीक है ना, ये समझ आया। तो इससे हम क्या और कैलकुलेट कर सकते हैं, डेल जी का मान भी, सॉरी डेल एच का मान भी कैलकुलेट कर सकते हैं अगर न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता है तो। ये हुआ। अब दूसरा वाला देखते हैं हम, दूसरा वाला ले लेते हैं। दूसरा क्या था हमारा, हेडिंग लिखते हैं फिर यहाँ पे, फिर दूसरा हमारा क्या है, आंतरिक ऊर्जा तथा कार्यफलन, कार्यफलन के पदों में, या इंग्लिश में क्या बोलते हैं, in term of internal energy and work function. तो कार्यफलन आता है तो याद रखिएगा ए, ए का समीकरण लिखने यहाँ A equal to E minus T S, ये हुआ। इस समीकरण का अवकलन कर देते हैं, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन। इक्वेशन वन का अवकलन करने पर तो क्या आएगा, अवकलन करेंगे तो D A equal to D E minus T D S minus S D T, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। तो आप पढ़े हो ऊष्मागतिकी का द्वितीय नियम, चलो लिखते हैं यहाँ पे फिर क्या था हमारा, ऊष्मागतिकी के प्रथम तथा द्वितीय नियम से, क्या पढ़े हैं हम, T D S is equals to D E plus P D V. अब तो इतना हो गया है तो प्रैक्टिस हो जाना चाहिए, इतना सारा पढ़ चुके हैं हम। तो ये आया। तो अब हमें डी ई का मान चाहिए, तो डी ई का मान चाहिए तो डी ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका T D S minus P D V हो जाएगा। इसको इधर ले जाते हैं, इसको उधर ले आते हैं तो, तो ये हो जाएगा हमारा नया इक्वेशन। इक्वेशन नंबर इसको रख देते हैं क्योंकि ये हमारा उतना भी नहीं है, तो इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर थ्री। ये हुआ। तो इक्वेशन नंबर थ्री का मान हम किस में पुट कर देंगे, इक्वेशन नंबर टू में पुट कर देंगे। तो यहाँ पे लिख लीजिए, लिख लेते हैं यहाँ पे क्या लिखेंगे, इक्वेशन थ्री का मान इक्वेशन टू में रखने पर क्या हो जाएगा। देखो देखो यहाँ पे जो डेल ई का मान दिया हुआ है यहाँ पे पुट कर देते हैं तो क्या हो जाएगा हमारा equation D A equal to T D S minus P D V minus T D S minus S D T. यही था। देखिए T D S P D V, बस इसको मैं यहाँ पे पुट कर दी हूँ सिंपल सा। तो ये नया इक्वेशन आया है हमारा फिलहाल। यहाँ पे इक्वेशन नंबर फोर लिखते हैं इसको, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर फोर हो गया हमारा। अब इस इक्वेशन नंबर फोर में क्या कट रहा है उसको कटाते हैं फिलहाल। तो, तो देखिए T D S T D S कटा, तो यहाँ पे फिर नया इक्वेशन क्या हो गया, D A equal to minus P D V minus S D T. ये नया इक्वेशन जनरेट हुआ है अभी, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर फाइव। अब इस इक्वेशन नंबर फाइव में क्या करते हैं, स्थिर आयतन पर करते हैं। क्या करेंगे, स्थिर आयतन पर, स्थिर आयतन पर, तो स्थिर आयतन पर है मतलब कि D T is equal to, sorry आयतन के लिए भी हो जाएगा, डी वी इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और ये पार्ट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा हमारा। तो नया equation D A equal to minus S D T आया, ये आया, इतना इतना तो समझ आ गया होगा। तो अब इस इक्वेशन नंबर को रख देते हैं इक्वेशन नंबर सिक्स। तंत्र की प्रारंभिक तथा अंतिम अवस्थाओं के लिए समीकरण को निम्न प्रकार से भी लिखा जा सकता है, मतलब कि अलग-अलग किस तरीके से लिखा जाएगा। देखो यहाँ पे फिर लिखो कि तंत्र की प्रारंभिक तथा अंतिम अवस्थाओं के लिए, तंत्र की अंतिम अवस्थाओं के लिए इक्वेशन सिक्स को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है। तो कैसे लिखा जा सकता है देखो, D A one D A one equal to minus S one D T और D A two equal to minus S two D T, यही लिखेंगे। इसको वन, इसको वन टू टू करेंगे। ये हमारा स्थिर टेम्परेचर पे तो नहीं है, तो टेम्परेचर अभी फ़िलहाल वो चेंज नहीं होगा। डी टी डी टी लिख दिए हैं उसको, क्योंकि वो पहले से ही डी टी के फॉर्म में है। तो अब इसके इक्वेशन नंबर कितना है, थर्ड, ये हो गया हमारा सेवन्थ और ये हो गया एट। तो अब लिखो यहाँ पे इक्वेशन सेवन एंड एट से, तो कैसे लिखेंगे अब, D A two minus A one अंतिम माइनस प्रारंभिक होता है, S two minus S one और सामने में माइनस है और डी टी हो जाएगा। इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर हम नाइन, ये हुआ। तो अब इस इक्वेशन नंबर नाइन को और कैसे लिख सकते हैं, डी ए डी है कोष्टक में रख देते हैं, ये माइनस डी डेल एस हो जाएगा और ये डी टी हो जाएगा। अब डी टी को नीचे भेज देते हैं, क्या हो जाएगा, D del A by D T, constant में क्या है फिलहाल बाद में लिखेंगे, माइनस ए डेल एस, ये हुआ। तो कांस्टेंट में अभी हमारा आयतन चल रहा है तो भी ले लेते हैं। अब डेल एस का मान तो पता चल गया, तो आप एक इक्वेशन लिखे थे ऊपर में, याद करिए, del A equal to del E minus T del S. तो इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टेन और इसको मान लेते हैं इलेवन। तो यहाँ पे फिर क्या लिखेंगे, फिर डेल एस का मान इक्वेशन इलेवन, इक्वेशन इलेवन में रखने पर, तो रखते हैं फिर देखिए क्या है हमारा, del A equal to del E minus T, और ये क्या है डी, सॉरी ये डेल है, del A by D T और कांस्टेंट में वी। तो आ गया हमारा नया रिलेशन सेकेंड टर्म किसके लिए, gibbs Helmholtz equation के लिए। तो ये सेकेंड रूप है और इसको हम क्या बोल सकते हैं, gibbs Helmholtz समीकरण का दूसरा रूप, या क्या बोल सकते हैं, आंतरिक ऊर्जा तथा कार्यफलन के पदों में gibbs Helmholtz समीकरण। तो आपका क्वेश्चन कैसे आएगा, ये तो थ्योरी वाला ऊपर वाला आप पढ़ चुके हैं कि मुक्त ऊर्जा तथा enthalpy के पदों में gibbs Helmholtz समीकरण व्युत्पन्न कीजिए, या क्या आएगा, कार्यफलन तथा आंतरिक ऊर्जा के पदों में gibbs Helmholtz समीकरण व्युत्पन्न कीजिए, या क्या आएगा, ऐसा दे देगा ये वाला इक्वेशन जो अभी हम लिखे हैं उसको व्युत्पन्न करने के लिए पूछेगा, या तो ये व्युत्पन्न करने के लिए पूछेगा, या देखते हैं एक और जो ऊपर में दो लिखे थे वो वाला पूछेगा, ये वाला, या तो ये व्युत्पन्न करने के लिए पूछेगा या तो ये व्युत्पन्न करने के लिए पूछेगा। सीधा डायरेक्ट आपका इक्वेशन दे देगा और इसको व्युत्पन्न करो करके पूछ सकता है आपका क्वेश्चन। तो इसमें अब देखेंगे हम gibbs Helmholtz समीकरण का अनुप्रयोग। तो gibbs Helmholtz समीकरण के अनुप्रयोग को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में यहीं तक, धन्यवाद।